हलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल साहोस अप सॉलूसंस पर दोस्तों जैसे की सीरीज की पिछले वीडियो हमने यह देखा कि अगर आप एंगुलर सीखने जाते हैं एंगुलर सीखना चाहते हैं तो उससे पहले आपको क्या क क्या क्या आपको जानना होगा कौन ऐसा कंसेप्ट है जिनके बीना हम एंगुलर का अप्लिकेशन डिवलप नहीं कर सकते मतलब में वीडियो में आपको समझाऊंगा कि एंगुलर के बेसिक आपकी टिक्चर क्या होता है यह दोनों वीडियो समझने के बाद आपका कि आपना लैपटॉप कैसे रेडि करते हैं मतलब हमारा टार्गेट यह है कि एक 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 स्टेप बेस आपको सिखाऊंगा बिल्कुल यही पर करके दिखाऊंगा ऐसा नहीं कि आपको बोल दूँगा कि आप ऐसे कर लो ठीक है मैं बिल्कुल डाउनलोड सामने डाउनल करऊंगा जिससे कि आपका कंसेट क्लिर हो जाएगा बहुत सारे विवर को दिकत आता है कि हम कैसे इस्टॉल करें इस्टॉलेशन में को दिकत आता है तो आप यह वीडियो देखने के बाद अच्छे से इस्टॉल कर लेंगे अगला जो इसके बाद जो कौन से हैं मतलब यह कि main building block of an angular application ठीक है चलिए देखते हैं कौन-कौन सा है में building blocks में आता है आपका modules, components, templates, metadata, data binding, services, directives, dependency injection यह ओ modules हैं, ओ blocks हैं जिसके बीना आप angular का application develop नहीं कर सकते हैं कहने का मतलब यह है ठीक है देखनी में ताब को एक-एक word दिख रहा है लेकिन यह सारे अपने आप में एक-एक chapters है ठीक है module का भी एक अपना chapter होता है बहुत इडिपली में जानना होगा components, templates, metadata, data binding, सब अपने आप में बहुत इडिपली बड़े concept है और यह angular application के main building blocks में आते हैं इस वीडियो में इन सब के बारे में short introduction में आपको समझाओंगा module क्या होता है, component क्या होता है, templates क्या होता है कोई chapter हमें भी यह start नहीं करने जा रहे हैं इनके बारे में short introduction समझाओंगा इस वीडियो में जिसे कि आपका concept और picture clear हो जाएगा जब आप इन सारे chapter को पढ़ने जाएगे जब मैं अगले वीडियो आने वाले वीडियो में सब chapter पढ़ाऊंगा तो आप लोग का यह आज वाला class, आज वाला वीडियो आपको याद आएगा तो आपका concept वहाँ पर clear रहेगा, समझने में असानी होगा इसलिए वीडियो को बीना skip किए कि क्मिट अच्छे से समझ जिए कि यह वीडियो बहुत सारे वीडियो पर अपना effect डालेगा पहले हम बात करते हैं, module के बारे में, और module क्या है? module, अगर आप module के बात करें, तो यह एक तरीके से class होता है और इस class के उपर एक ng module decorator लगा रहता है, जो इस class को decorate कर रहा होता है, जो इस class को module बनाता है, ठीक है? Every Angular application must have at least one module, वोई भी अगर आपका application हो Angular का, तो उसमें at least एक module का file होना जरूरी है, अगले वीडियो में आपको लोग को coding के अंदर इस module को दिखाऊंगा, ठीक है? हला कि मैं आप लोग को installation है वाले नहीं तिखाया है, मैं पहले से created project में आपको दिखाऊंगा कि देखिए, यह module है, जितना पी चीज में आप रती दिखाऊंगा, सब कुछ अगरे वीडियो में, आर्किटेक्चर वाले वीडियो में, आप लोग को दिखाऊंगा भी कि यह component है, यह module है, ठीक है? यहाँ पर मैं theoretical short description आपको समझा रहा हूँ, ठीक है? तो हर application में at least एक module का file होना चाहिए, if angular application contains only one module, अगर एक ही module है, तो उसका हम root module बोलते हैं, आप कोई angular का application create करते हैं, तो देखेंगे कि आप वहाँ पर app.module.ts file create होके आता है, that is the root module, at least एक module होना चाहिए, आप अपने application में, बहुत सारा module create कर सकते हैं, जिसे हम feature module होते हैं, जब मैं feature module class दूँगा, आप लोको video दूँगा, तो वहाँ पर feature module के बारे मैं भी समझाओगा, lazy loading वेगरा सब कुछ वहाँ पर आपको मैं बताना है वाला हो deeply, ठीक है, तो एक चीज़ दो clear हो गया कि ng module एक तरीके से class है, जिसके पास अपना कुछ meta data होता है, जिसमें declaration आता है, import आता है, export आता है, provider आता है, ठीक है, यह क्या है, अगले वीडियो में, architecture में, मैं आपको द इसको हम main building block पोलते हैं, अगला है हमारा short introduction की बात करें, तो component, ठीक है, component भी एक class है, the component is class with the template that deals with the view of application and it containing the code logic for the page, ठीक है, देखिए, component भी एक class है, जिस तरीके से, angular में module एक class, देखिए, जो भी angular में आपके rate करेंगे, सब class होते हैं, उसके उपर जो decorator लगा होता है, वही decorate करता है, कि ये class क्या है, जिस तरीके से, ng module decorator, ng module के अंदर जो class होता है, उसको module बना जता है, उसी तरीके से, जब component create करेंगे, तो वहाम पर 4 file create होता है, जब component create करना सिखाऊंगा, command through, ng generate component, और component का name देकर, तो 4 file create होता है, एक ts का file create होता है, जिससे हम component बोलते हैं, और उसमे करते हैं ठीक है उसके बाद उस component में CSS का file create होगा ठीक है यहाँ पर उसका CSS देखते हैं और aspect.ts file create होता है जिसे हम testing का file बहुते हैं ठीक है तो component जो ts file create होगा तो उसमें भी एक class रहेगा और उस class के उपर एक add the rate component decorator लगा रहेगा उसमें कुछ meta data रहेगे जिसे सेलेक्टर हो जाएगा template हो गया ठीक है उन सब के बारे में मैं समझाओंगा ठीक है तो वही decorator उस class को component बना देता है component कैसे create करते हैं component का कितना important role है कि हो component application based application बनाते हैं सब कुछ deploy हम component के chapter में देखेंगे यहाँ पर मैं short introduction में building blocks में आपको समझा रहा हूं कोई भी चीज में आप ही deeply नहीं बता रहा हूं ठीक है deeply हम chapter wise अच्छे से पढ़ेंगे ठीक है अगला चीज है template जो भी मैंने बताया कि हर component का अपने HTML का file होता है उसी को हम template बोलते हैं उसी को क्या बोलते हैं template मतलब कि उस component का HTML का फाइल जहां पर उस component का designing करते हैं जब वो component लोड होता है यही template फाइल आपके browser में जाके दिखता है और जो ts file होता है जिसे हम component बोल रहे हैं वहाँ पर इस HTML से रिलेटेड लॉजिक लिखते हैं जैसे हाँ पर कोई बटन है तो उस बटन पर क्लिक करेंगे तो कोई function कहा रहेगा ts file पर हैगा तो ts file वाले file पर हम क्या करते हैं टाइप सिट में लॉजिक बिजनेस लॉजिक लिखते हैं और template वाले file पर जिसे में HTML का फाइल वहाँ पर इसका designing HTML का code लिखते हैं सब कुछ करना हम सीखेंगे अगला चीज है service ठीक है अब service क्या है देखें service किसी भी technology में किसी important route ले करता है service भी एक तरीके से class है जिसे हम code को reuse करने के लिए यूज करते हैं यह हमें rigidity provide करता है कैसे जिसे माल जीए कि कोई ऐसा functionality है जिसे हमें बहुत सारे जगा यूज करना है बहुत सारे pages बहुत सारे pages पर लिखूँ ठीक है service को नहीं को functionality को जिसके में यूज करना है तो क्या होगा duplicate code हो जाएगा उतने सारे जगा अगर कोई फर्दर change आता है तो सारे जगा हमें change करना पड़ेगा तो कि कितना complex हो गया अगर वही functionality मैं किसी service के अंदर रख लेता हूँ तो benefit यह होगा कि code हमारा duplicate नहीं होगा एक ही जगा code होगा और कुछ change भी आया तो मैं को जाकर service में change करूँगा और सारे जगा अपने आप reflect कर जाएगा यह benefit हमें मिल जाएगा अगर हम service बनाते हैं इसलिए एंगलर के अंदर service के अंदर ही हम API integration करते हैं ताकि फर्दर कभी API में कोई change जाया उसकी वारेल में तो हम क्या करेंगे कि service में change करेंगे और service को जहां जहां हमने इच किया अपने आप सारे जगा reflect कर जाएगा देखिए service को लेकर English 6 में बहुत ही major change आया था ठीक है जब service के chapter हम start करेंगे उसका video provide करेंगे तो बहुत deeply दो पार्ट में करके आपको जाहेंगे कि इंग्डर में service कैसे हुजोता था इंग्डर सीस में क्या problem था कि उसका solution किया हुआ अब कैसे हुजोता है सब कुछ deeply देखने बारे हैं बने रहे हैं इस श्रीज में इस वीडियो को बिल्कुल ही deeply और एक एक मिनट बिना skip कि देखिए चैनल का अपने subscribe नहीं कि कर सकते हैं जहां पर हम corporate रूंग करते हैं जिसका लिंक इस वीडियो कि description box में अब लेबल है जाकर visit करिए सह और syllabus देखिए inquiry करिए और class 1 कर सकते हैं हमेशा life class से start होती रहता है हमारे ठीक है तो अब हम बात करते हैं आगला क्या है building block में डिरेक्टिव देखिए हमारे HTML को डैनेमी करता है डैरेक्टिव अगर आप से पुछता है कोई तो आप बोलेंगे कि डैरेक्टिव क्या करता है यह हमारे डॉम के structure और behavior को change कर देता है structure कैसे चैंज करता है जैसे हमाले आपको लूप चलाना है डिरेक्ट्ली आप का structure को change करता है जिसमें तीन तरह का डैरेक्टिव होता है component डैरेक्टिव और अट्रिब्यू डैरेक्टिव डैरेक्टिव के चैप्टर में मैं आप लोग को बिल्कुल ही deeply इसको पढ़ाने वाला हूँ ठीक है यह हम अभी इस वीडियो में को short introduction देख रहे हैं अगला है हमारा dependency injection देखे dependency injection क्या है जब आप service पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा है dependency injection क्या होता है दो term में बना हुआ है एक होता है dependency और एक होता है injection ठीक है dependency injection दो term में बनता है dependency injection जैसे माल लेजिए कि एक दो object है A और B ये के पास ऐसा functionality है जो B use करना चाहरा है मतलब कि B तभी अप dependency हो गया उसी तरीके से service के अंदर functionality होता है तो service हमेसा dependency होता है component को कोई अपना work को पर हम करना है तो उसको service मिलना चाहिए जिसके अंदर functionality लिखा हुआ है तो कहने के मतलब यह हुआ कि service एक dependency होता है जब उस service को आप किसी component पर use कर लेते हैं तो हो गया injection दोनों के मिला कर हम ब dependency injection ठीक है तिये concept है dependency injection का जब मैं आप लोगो service पढ़ाँगा तो वहाँ पर detail है आपको बताने वाला हूँ कि dependency injection कैसे service करते हैं और इसके लिए हम कैसे provider add करते हैं provider का क्या rule होता है dependency injection में यह सब कुछ हम आगे देखने वाले तो अभी आप लोगो ने देखा सारे main building blocks के बारे में कौन-कौन से main building blocks हैं और उसके बारे में short introduction short description आपने देखा इन सब के बारे में मैं detail ही आपको chapter wise आगे पढ़ाने वाला हूँ तो I hope कि आपको समझ में आया होगा फिर भी आपके mind में कोई confusion होता हमारे comment box में जरूर शेर करिए हम उसका solution आपको provide करेंगे वीडियो को like करें चैनल को subscribe करेंगे चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में जहां पर आपको हम बता करेंगे और उसका notification पाने के लिए आपको आइकन दबाएए ताकि आपको उसका notification तुरंत मिले तो इस वीडियो को ज्यादा लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को और लोगों में सेयर करें ताकि सब को देखने को मिले जिसे कि हमारा मनुबल और भी बढ़ता है और हम न